नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। रणबीर कपूर की बहन रिधिमा कपूर ने खुलासा किया है कि ऋषि कपूर के निधन पर उनका पूरा परिवार टूट गया था। हालांकि वे एक दूसरे के सामने अपना दुख नहीं दिखाते थे, जबकि अलग-अलग कमरे में जाकर रोते थे, फिर नॉर्मल आकर बात करने लगते थे। सालों तक कैमरे से दूर रहने के बाद रिधिमा कपूर ने हाल ही में नेटफ्लिक्स के show Fabulous Lives versus Bollywood Wives से ऑन स्क्रीन डेब्यू किया। सिद्धार्थ कानन को दिए एक इंटरव्यू में रिधिमा ने कहा, जब मेरे पिता का निधन हुआ तो हमने एक दूसरे के सामने अपनी फीलिंग्स नहीं दिखाई। हम अलग-अलग कमरों में जाते थे और रोते थे, जैसे कि सब कुछ बाहर निकल जाए। फिर हम सब सामान्य होकर बात करने लगते थे। हालांकि इस घटना ने हमें एक दूसरे के बहुत करीब लिया है। रिधिमा ने कहा कि भले उनका परिवार दुख बांटता नहीं था, लेकिन अंदर से सभी दुखी थे। इससे पहले एक इंटरव्यू में रिधिमा ने बताया था कि पिता के निधन के बाद रणबीर व और उनकी मां एक दूसरे का पहले से ज्यादा ख्याल रखते हैं। बता दें, ऋषि कपूर को ल्यूकेमिया हो गया था, जिसका इलाज लंबे समय तक न्यूयॉर्क में चला था। इसके बाद वे दो हज़ार उन्नीस में भारत वापस आ गए थे। उनका तीस अप्रैल दो हज़ार बीस को निधन हो गया था।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।